तो बच्चों, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की ये प्रॉब्लम होती है कि जब वो क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो उनका दिमाग ब्लैंक हो जाता है। तो मैं आपको बता रहा हूँ एक टेक्निक, टेक्निक ऑफ विजुअलाइजेशन। इसमें आपको क्या करना है, जैसे जैसे आप स्टेटमेंट पढ़ो क्वेश्चन के, एक तो एक एक स्टेटमेंट एक बार में पढ़ना, ऐसा नहीं कि पूरा क्वेश्चन एक साथ पढ़ लिया। एक स्टेटमेंट पढ़ो, एक लाइन पढ़ो और उसके बारे में सोचो कि ये क्या पिक्चर बन रही होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर पहला लाइन है कि there is a disc which is rotating about an axis which is perpendicular to a line which is given by this equation. तो सबसे पहले आप सोचो एक डिस्क के बारे में, फिर उस एक्सिस के बारे में, फिर उस लाइन के बारे में। और जब आपके पास ये बेसिक विजुअलाइजेशन आ जाती है ना, तब आप इसको जॉट डाउन करो, इसको लिखो, इसको ड्रॉ करो, कहाँ पे, रफ में। और उसके बाद जो भी कंडीशन या जो भी फॉर्मूलेज दिए हुए हैं उसके अकॉर्डिंग आपको इन चीज़ों को सब्स्टिट्यूट करना है। सो ये मेथड ऑफ विजुअलाइजेशन से क्या होता है, आपका जो फर्स्ट इनिशियल, अ, हर्डल है, जो पहला ब्रेक है, वो आपको तुरंत मिल जाता है और आपको रास्ता मिल जाता है क्वेश्चन सॉल्व करने का।